बड़ी लापरवाही से शहर के राष्ट्रीय महामार्ग स्थित ड्रैगन पैलेस टेम्पल भूमिगत पुलिया, जयस्तंभ चौक, हॉकी बिल्डिंग चौक, नया पुलिस स्टेशन परिसर में यातायात के कर्मचारियों को गत कई दिनों से ड्यूटी करते नहीं देखा गया है। ऐसा लग रहा है मानो शहर का यातायात विभाग के कर्मचारियों को काफी लंबी छुट्टियों पर भेजा गया है।
राष्ट्रीय महामार्ग पर बेलगाम भागते वाहन तथा उससे नागरिकों के सिर पर मंडराती मौत, इस बात से पूरा यातायात विभाग अछूता हो गया है। शेड से यातायात कर्मी हमेशा गायब रहने से पूरे शहर की यातायात व्यवस्था के हाल बेहाल हो गए हैं। काफी दिनों से यातायात विभाग का अमला ड्यूटी न करते हुए राजा बन गया है। शहर के मुख्य चौक चौराहों में यातायात कर्मी ड्यूटी करने की बजाय गायब रहते हैं। पूरे चौक चौराहे की पड़ताल करने पर पाया गया कि शहर के लगभग सभी चौक चौराहे, जो कि सबसे व्यस्ततम मार्ग है, यहाँ पर एक भी यातायात कर्मी तैनात नहीं दिखाई दिया। इधर पूरे चौक चौराहों में लगाए गए ट्रैफिक सिग्नल बंद पड़े हुए हैं। ऐसे में चौक चौराहों पर कर्मी तैनात नहीं रहना जिम्मेदारी की उदासीनता को उजागर करता है। जयस्तंभ चौक, हॉकी बिल्डिंग तथा ड्रैगन पैलेस टेम्पल भूमिगत पुलिया सबसे व्यस्ततम चौक है। ड्रैगन पैलेस टेम्पल भूमिगत पुलिया मोड़ पर गत कई माह से ट्रैफिक सिग्नल बंद पड़े हुए हैं। यहाँ से दिन भर में सैकड़ों बड़े छोटे वाहनों की आवाजाही बनी रहती है, लेकिन यातायात विभाग के कर्मचारी एक भी तैनात नहीं रहते हैं, जिससे वाहन चालक अपनी रफ्तार में भागते हुए दिखाई देते हैं। इस स्थान में कब बड़ी दुर्घटना घटित हो जाए कुछ कहना मुश्किल है। वैसे तो कई सड़क दुर्घटनाएं स्थान पर घटी हुई है, फिर भी यहाँ का यातायात विभाग आंखें मूंदे बैठा कोई बड़ी दुर्घटना की राह ताक रहा है। स्थान पर दोनों ओर से काफी रफ्तार से वाहन भागते हैं। उसी प्रकार ड्रैगन पैलेस टेम्पल की ओर से भी वाहन काफी तेज रफ्तार से दौड़ते रहते हैं, जिससे अनेकों बार यहाँ सड़क की दुर्घटनाएं घटी हुई है। इस परिसर में कॉलेज, स्कूल, धार्मिक स्थल के साथ साथ सुबह तथा शाम को सैर करने वालों की तादाद काफी ज्यादा रहती है। स्कूलों में साइकिल से आना जाना करने वाले विद्यार्थी भी इस मार्ग से गुजरते हैं। यह सभी अपनी जान जोखिम में डालकर इस मार्ग से गुजरते हैं, लेकिन इस बात से अनजान यहाँ का पुलिस प्रशासन अपनी घोर उदासीनता से बाज नहीं आ रहा है। यही हाल शहर के जयस्तंभ चौक तथा हॉकी बिल्डिंग चौक का है। यह मार्ग भी शहर का मुख्य मार्ग है। राष्ट्रीय महामार्ग होने से इस मार्ग से रोजाना वाहनों की आवाजाही देखी जा रही है। इन चौक में भी ट्रैफिक सिग्नल बंद रहने के बाद भी यातायात विभाग के एक भी कर्मचारी तैनात नहीं किए जाते, जिससे वाहन चालक अपनी मर्जी से वाहन निकालते रहते हैं। इससे हर समय दुर्घटना होने की संभावना बनी रहती है। यदि शहर की यातायात की जिम्मेदारी संभालने वालों के यही हालात रहे तो कैसे यातायात व्यवस्था सुधर पाएगी, यह समझ से परे है। BCN news के लिए कामठी से संवाददाता की रिपोर्ट।